आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ फिश फिंगर्स की रेसिपी यह पाटी स्नाक है और यह घर पे बहुत ही आसानी से बन जाता है इसे हम बासा फिश से बना लेगे और यह खाने में बहुत ही टेश्टी होता है तो चलिए रेसिपी को शुक्यू करते है यहां पर मैंने किमें वासा फिश फिलिट्स लिया है 300 ग्राम इसको हम स्टीपेश में कट कर लेगे है बिल्कुल ऐसे ही सारी फिश स्टीप को कट करके रוך रहा है बिल्कुल ऐसी तरह से आपको इसको तयार कर लेना है इसके मारिनेशन के लिए हमने एक बोल में दो एग वाइट लिए हैं इसमें हम चार टेबल स्पून मैदा डालेगे इसमें जाएगा एक टेबल स्पून मस्टर्ड पेस्ट इसमें हम डाल देगे नमक स्वादा नुसार इसमें जाएगा एक टीस्पून वाइट पेपर पाउडर इसमें हम डाल देगे हाफ टेबल स्पून लेमिन जूस इसमें जाएगा एक टीस्पून गालिक पाउडर इन सारी चीज़ों को हम हाथों की मदद से मिक्स कर लेगे और एक Smooth सा पेस्ट बना लेगे बिलकुल इसी तरह से आपको इसका पेस्ट बना लेना एकदम स्मूध कोई गुकलिया नहीं होना चाहिए इसमें मेधा की, इसमें हम हमारे बारसा फिश को डाल देगे, जो हमने कड़ करके रख दिया था, इसमें, यह तोटल 300 ब्राम है, फिश फिंगर्च को हम अची तरह से कोट कर लेगे, इस पेस्ट मेगे, और इसको हम फंदर के लिए मारिनेट करने लिए चोड़ देगे, याप एक बोल में मैंने एक कप पाइन को ब्रेट क्रम्स ले लिया है फिश फिंगर्स को हम अची तरह से इसमें कोट कर लेके आपको इसमें दोनों हाथ गंदे नहीं करने है एक हाथ से आप फिश को उठा कर इस पाइन को मिक्स्चर में डाल दोगे और दूसरे हाथ से आप इसके उपर पाइन को ब्रेट क्रम्स लगा दोगे इसलिए आपको एक हाथ को साफी रखना है ताकि आप फिश को अची तरह से पाइन को ब्रेट क्रम्स से कोट कर सको इसी तरह से आपको इसको आतों की बीच में रोल करके इसको कोट कर लेना है अच्छी तरह से कोट कर लेना है आपको इसको कोट करने के बाद हम इसको डीप फ्राइ कर लेगे इसको ब्रेट क्रम्स लगाने के बाद आप इसको आराम से फ्रीज कर सकते हो एक दो मैने तक यह फीजर में रहेगा एटाइट कंटेनर में आप जब भी चाहो इसको निकाल के फ्राइ कर सकते हो यहापे मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था तेल अची तरह से गरम होने के बाद हम इसमें फिश फिंगर्स डाल देगे और इसको पहली बार इसको बस तीन मिनट तक हमें पका लेना है मीडियम फ्लेम पे हम इसे पका लेगे बस तीन मिनट तक टाइमर पे लगाते हैं तीन मिनट और तीन मिनट के बाद इसको निकालने हमें तीन मिनट के बाद यह कुछ ऐसे लगने लगेगा आप इसको तेल से निकाल लेना इस पॉइंट पर और इसको दो से तीम मिनिट के रेस्ट के बाद इसको फिर से तेल में डालेगे फ्लेम को हमें बन नहीं करना है फ्लेम को हमें हाई पे रखके तेल को अच्छी तरह से गरम कर लेना है इस दोरान में तेल अच्छी तरह से गरम हो जाएगा और इसमें फिर से हम हमारे फिश फिंगर्स को एड़ कर लेगे गरम तेल में और इस बार हाई फ्लेम पे हमें लाइ यह light golden brown color का हो चुका है अभी हम इसे तेल से निकाल देगे इसे ज्यादा time नहीं लगेगा क्यूंकि फिश को पकने में ज्यादा time नहीं लगता है तो इसे बस पहली बार तीन मिनिट के लिए और दूसरी बार light golden brown होने तक हम पका लेके इसको पहली बार medium flame पर और दूसरी बार high flame पर तो यह तैयार हो चुके हैं इसको आप टाटर सॉस के साथ enjoy कर सकते हो ताटर सॉस की recipe भी शेयर करूगी मैं आपके साथ बहुत ही जल्दी